फ्रेंड्स, क्या आपको मालूम है technical analysis में एक ऐसा इंडिकेटर है जिससे आपको मालूम पड़ता है कि मार्केट में जो बिग प्लेयर्स होता है, जिसको हम लोग ऑपरेटर्स कहते हैं, वो लोग कहां पर क्या पोजीशन बनाया। क्योंकि मार्केट में माना जाता है अगर वो लोग long position बना रहे हैं तो मार्केट ऊपर की तरफ भागेगा और अगर शॉर्ट कर रहे हैं तो फिर मार्केट गिरेगा। और ये जो इंडिकेटर है, इस इंडिकेटर का नाम है VWAP, volume weighted average price. आपको अगर मालूम नहीं है VWAP क्या है तो आप ये वीडियो तो देखेंगे ही, अगर आपको मालूम भी है फिर भी आप देखिएगा, I am sure यहां पर आपको कुछ ना कुछ नया इंफॉर्मेशन मिलेगा। यहां पर मैं आपको बताऊंगा VWAP क्या है और इसको देख के कैसे मालूम पड़ेगा कि जो बिग प्लेयर्स है वो लोग long position बना रहे हैं या short position बना रहे हैं, और intraday में VWAP का इस्तेमाल करके हम लोग कैसे ट्रेड कर सकते हैं विथ ह्यूज प्रोबेबिलिटी। तो वीडियो का अंत तक आप लोग जरूर बने रहना। फ्रेंड्स, मैं हूं राजीव, आपका अपना चैनल updex में स्वागत करता हूं। अगर आप पहली बार चैनल को विजिट कर रहे हो देन प्लीज कंसीडर सब्सक्राइबिंग और साथ में ये घंटी दबा देना। तो एनीवे, अभी हम लोग जानते हैं VWAP क्या है। जैसे कि मैं आपको बताया, VWAP मतलब volume weighted average price. तो इसका मैथमेटिकल कैलकुलेशन क्या है वो मैं आपको नहीं बताऊंगा, इसका इंटरप्रिटेशन क्या है वो मैं आपको बता देता हूं, ठीक है। Volume weighted average price मतलब जिस प्राइस में बहुत ज्यादा volume के साथ पोजीशन बना हो, ठीक है, वो पोजीशन long position भी हो सकता है और short position भी हो सकता है। और इससे हमें क्यों मालूम पड़ता है कि यहां पर ऑपरेटर्स ने पोजीशन बनाया, क्योंकि ऑपरेटर्स लोग हमेशा ह्यूज क्वांटिटी के साथ ट्रेड करते हैं, उन लोग के साथ बहुत सारा पैसा रहता है and they are more experienced, ठीक है, इसलिए वो लोग ह्यूज क्वांटिटी के साथ या ह्यूज अमाउंट के साथ ट्रेड कर रहे हैं। तो वो लोग अगर long position बना रहे हैं तो मार्केट ऊपर की तरफ जाएगा और अगर शॉर्ट कर रहे हैं तो फिर मार्केट लुढ़क सकता है, ठीक है। और इसका मैथमेटिकल कैलकुलेशन जानने का क्यों जरूरत नहीं है, क्योंकि टेक्निकल चार्ट पर ये एक इंडिकेटर अवेलेबल है, आपको एक रेडीमेड इंडिकेटर मिल जाती है जिसका नाम है VWAP। तो VWAP यहाँ पर मैं ऑलरेडी डाल के रखा। तो ये जो आप ब्लू लाइन देख रहे हो, this line is nothing but VWAP line, ठीक है। तो यहाँ पर देखो, ये जगह यहाँ पर जैसे आप देख रहे हो कि बहुत एक बड़ा लंबा कैंडल फॉर्म हुआ और यहाँ पर volume देखो, volume भी बहुत बढ़िया है, ठीक है। और इस कैंडल कहां पर जाके क्लोज दिया, VWAP का ऊपर, ये VWAP line है ना, VWAP line के ऊपर, मतलब यहाँ पर long position बना है।
जो बिग प्लेयर्स है वो लोग यहाँ पर ह्यूज volume के साथ बाई किया है, इसीलिए देखो उसके बाद मार्केट ऊपर की तरफ भागा। तो इसलिए always better to follow the experienced one, क्योंकि वो लोग एक्सपीरियंस है, वो लोग मार्केट लीडर है, आप लोग को उन लोग को ही फॉलो करना चाहिए, ठीक है। तो ये गया VWAP का इंटरप्रिटेशन। अभी हम लोग जानते हैं VWAP का जरिए से हम लोग कैसे intraday पर ट्रेड कर सकते हैं। और ये VWAP है ना, ये intraday पर बहुत बढ़िया रिजल्ट देती है। Positionally I don't know, but intraday पर ये बहुत बढ़िया रिजल्ट देता है, ठीक है। और VWAP को आप हमेशा और एक दूसरा इंडिकेटर के साथ मिला के ही ट्रेड करना है। यहाँ पर मैं MACD लिया, ठीक है, आप चाहो तो यहाँ पर RSI भी ले सकते हो। तो स्ट्रेटजी कैसे बनानी है? स्ट्रेटजी बनाना बहुत ही सिंपल है। आपको ये देखना है कि एक पर्टिकुलर कैंडल अगर VWAP का ऊपर क्लोजिंग दे रहा है, वहां पर अच्छा खासा volume है, और उसके साथ साथ और जो दूसरा इंडिकेटर आपने लिया वो भी सेम सिग्नल इंडिकेट कर रहा है। यहां पर जैसे long position बना, ठीक है, VWAP का ऊपर क्लोजिंग दिया मतलब long position बना, और यहाँ पर volume भी बहुत बढ़िया है, ये देखो एवरेज volume है, एंड ये देखो सिग्नल लाइन है और ये MACD line है। MACD line ने क्रॉस ओवर दिया तो यहाँ पर बाइंग सिग्नल जनरेट हुआ। तो दोनों तरफ से आपको बाइंग सिग्नल मिल रही है, तो आपको यहाँ पर long position बनानी है। कहां पर बनानी है? जब भी ये कैंडल का हाई ब्रेक होगा, ठीक है। तो जब भी यहाँ पर ब्रेक होगा आप यहाँ पर आराम से long position बना सकते हो, और उसका स्टॉप लॉस आइडियली यहाँ पर होना चाहिए। अगर ये स्टॉप लॉस बहुत दूर लगता है तो आप इसका नीचे भी लगा सकते हो, ठीक है। एंड आपका जो टारगेट होगा वो वन इस टू टू के हिसाब से आप लगा सकते हो, या फिर जहां पर रेजिस्टेंस देखे, ठीक है। प्रॉफिट बुकिंग का जो लॉजिक है वो सबका अलग अलग होता है, तो आप जो भी आपको पसंद है वो लॉजिक यहाँ पर अप्लाई करना है, ठीक है। तो ये यहाँ पर गया, और एक मैं दिखा देता हूँ VWAP कहाँ पर आपको सिग्नल दिया। ओके, यहाँ पर भी देखो, यहाँ पर VWAP ने सिग्नल दिया, ये जो कैंडल देख रहे हो ये VWAP का ऊपर जाके क्लोजिंग दे दिया, और यहाँ पर देखो MACD line ने भी यहाँ पर क्रॉस ओवर दिया, ठीक है। तो यहाँ पर long position बनेगा, तो आपको इस कैंडल का ऊपर long position बनानी है। अगर आपका लेट हो गया तो आप दूसरा कैंडल का ऊपर भी long position बना सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ऐसे पोजीशन बनानी होगी। और यहाँ पर देखो, यहाँ पर शॉर्ट सिग्नल दिया, क्योंकि ये जो कैंडल है बहुत बड़ा कैंडल है, और यहाँ पर देखो VWAP इसका नीचे जाके क्लोज दिया, मतलब यहाँ पर जो ऑपरेटर्स है वो लोग short position बनाया। और ये जो एमएसीडी लाइन है, एमएसीडी लाइन भी सिग्नल दिया, सेल सिग्नल दिया। तो आप इस कैंडल का नीचे शॉर्ट करना और आपका जो स्टॉप लॉस है वहां यहाँ पर लगा देना। टारगेट का जो फंडा है वो सेम है, बाइंग का केस में जैसे होता है सेलिंग का केस में भी सेम होगा, वन इस टू टू या आप सपोर्ट देख के टारगेट सेट कर सकते हो। ठीक है, तो है ना ये एक मजेदार टूल। तो आप सीधा इसको लेके ट्रेड करने मत लग जाना, आप पेपर ट्रेडिंग करो, पेपर ट्रेडिंग करके देखो इसका रिजल्ट कैसा मिलता है। अगर सही मिल रहा है उसके बाद ही आप रियल मनी के साथ ट्रेड करना। तो ये टूल कैसा लगा कमेंट बॉक्स में लिख के आप जरूर बताइएगा, और अगर वीडियो हेल्पफुल रहा आप इसको लाइक और शेयर करना, एंड प्लीज दोस्तों सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। So that's all for today, thank you.